एक प्रॉब्लम निकल के सामने आती है दोस्तों, जब आप Windows 7 के ऊपर कोई ऐसा एप्लीकेशन इंस्टॉल किए हैं और वो जब इंस्टॉल तो हो जाती है या इंस्टॉलेशन के टाइम पे ही हो सकती है कि वो लॉन्च ना हो पाए या इंस्टॉल ना हो पाए, वहाँ पे एक मैसेज निकल के सामने आती है और वो कहती है कि इसमें .Dot Net 4.0 या 4.0 से ऊपर की जो है वर्जन इंस्टॉल होनी चाहिए। यस my dear friend, ऐसा ही कुछ केस देखने को मिला जब हम अपने कंप्यूटर यानी Windows 7 के ऊपर महेश टाइपिंग ट्यूटर, जो कि एक सॉफ्टवेयर है जो .Dot Net पे आधारित सॉफ्टवेयर है, .Dot Net से इसकी जो है डेवलपमेंट हुई है। और जब आप .Dot Net आधारित कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो हो सकती है कि इंस्टॉल हो जाए, लेकिन ओपन के केस में ओपन करते टाइम या लॉन्च करते टाइम आपको .Dot Net 4.0 या 4.0 से ऊपर वाली वर्जन का डिमांड कर दे। यस my dear friend, तो आप उस एप्लीकेशन को या तो इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे या आप लॉन्च नहीं कर पाएंगे यानी ओपन नहीं कर पाएंगे। तो जो प्रॉब्लम आ रही होती है निकल के सामने कि .Dot Net 4.0 या .Dot Net, .Dot Net 4.0 से ऊपर वाली वर्जन को आप इंस्टॉल कीजिए, तब जाके ये जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी और एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर पाएंगे या लॉन्च कर पाएंगे। तो समटाइम ऐसा देखा गया है कि जब आप जाते हैं गूगल आउट करते हैं, .Dot Net को डाउनलोड करते हैं 4.0 या 4.5, 4.7 या 4.8, जो सा भी वर्जन आप जो है और डाउनलोड करते हैं, तो डाउनलोड होने के बाद जब आप उसे ट्राई करते हैं इंस्टॉलेशन के दौरान इंस्टॉल करने के लिए .Dot Net को अपने Windows 7 machine के ऊपर, तो वो इंस्टॉल भी नहीं हो पाती है। .Dot Net जो है 4.0 या अपर वर्जन वाली जो जब आप अपने Windows 7 के ऊपर इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पे भी एक प्रॉब्लम निकल के सामने आती है जो एक तरह की सर्टिफिकेट रिक्वायर करती है कि पर्टिकुलर एक सर्टिफिकेट माइक्रोसॉफ्ट की होती है जो आपको अपने Windows 7 के ऊपर इंपोर्ट करनी चाहिए और then जाके आप .Dot Net को इंस्टॉल कर पाएंगे। और जब .Dot Net 4.0 या अपर वर्जन वाली इंस्टॉल हो जाती है एक बार अपने Windows 7 के ऊपर, तो आप .Dot Net पे आधारित आप अपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर पाएंगे और उसे ओपन कर पाएंगे। तो चलिए आइए देखते हैं दोस्तों हमारे केस में महेश टाइपिंग ट्यूटर, जो कि एक टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्टवेयर है और बहुत ही पावरफुल और उपयोगी सॉफ्टवेयर है। किसी भी तरह की सरकारी और गैर सरकारी परीक्षा कंप्यूटर टाइपिंग के ऊपर ली जाती है, जैसे कि एसएससी, बेल्ट्रॉन, बहुत सारे सीपीसीटी, बीएचयू क्लर्क, बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं जो कि कंप्यूटर डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए होती है या क्लर्क लेवल की होती है, तो उसमें कंप्यूटर टाइपिंग की डिमांड होती है। तो एक सॉफ्टवेयर है महेश टाइपिंग ट्यूटर, जिसे आप मात्र 199 में लाइफ टाइम के लिए परचेज कर सकते हैं और हिंदी और इंग्लिश मंगल रेमिंगटन गेल, कृति देव और इंग्लिश के कई सारे टाइपिंग लेसन को सीख सकते हैं और पैराग्राफ के ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं लैब में कि किस तरह से महेश टाइपिंग ट्यूटर, जो कि एक .Dot Net पे आधारित एप्लीकेशन है, Windows 7 में वो रन नहीं हो पाती है, लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि आप महेश टाइपिंग ट्यूटर को किस तरह से Windows 7 के ऊपर भी चला सकते हैं, जो कि एक .Dot Net आधारित सॉफ्टवेयर है। तो चलिए आइए देखते हैं लैब में किस तरह से .Dot Net के प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और महेश टाइपिंग ट्यूटर का आप इस्तेमाल कर पाएंगे।
यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पास Windows 7 की मशीन है और यहाँ पे जब आप महेश टाइपिंग ट्यूटर को लॉन्च करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरह की मैसेज सामने निकल कर आती है कि बोलती है you first must install one of the following version of the .NET framework, यानी वर्जन 4.0.30319, यानी वर्जन 4.0 या इससे ऊपर की .Net Framework आपके Windows 7 machine के ऊपर इंस्टॉल होनी चाहिए, तभी जाके आपकी जो महेश टाइपिंग ट्यूटर एप्लीकेशन है वो चल पाएगी या कोई सा भी एप्लीकेशन। तो यहाँ पे देखिए, जब आप गूगल आउट करते हैं तो मैं आपको लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे आप सिंपली लिंक को कॉपी कर अपने कंप्यूटर के ऊपर पेस्ट करेंगे गूगल क्रोम या किसी अन्य ब्राउजर के ऊपर, तो गूगल से जो है, या मैं यहाँ पे गूगल क्रोम के थ्रू बता रहा हूँ कि .Dot Net मैं यहाँ पे डाउनलोड कर रहा हूँ। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही आप .Dot Net को डाउनलोड कर लेंगे और .Dot Net को डाउनलोड करने के बाद जब आप इसके ऊपर राइट क्लिक कर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर से इसे इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे तो एक एरर मैसेज सामने निकल कर सामने आ जाती है। यहाँ पे आपको लाइसेंस एग्रीमेंट जो है एक्सेप्ट करने हैं। बस आप यहाँ कुछ ही देरों में देख पाएंगे कि जो इंस्टॉलेशन है वो सक्सेस नहीं हो पाई है, क्योंकि इसमें एक तरह की सर्टिफिकेट है जो आपको इस इंस्टॉलेशन प्रोसेस को टर्मिनेट कर रही है, यानी इंस्टॉल नहीं हो पा रही है। तो आपको यहाँ पे Windows 7 के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आने वाली जो सर्टिफिकेट है वो आपको डाउनलोड कर आपको अपने कंप्यूटर यानी Windows 7 के ऊपर इंपोर्ट करने हैं। तो यहाँ पे देखिए ड्रॉपबॉक्स की भी लिंक है और माइक्रोसॉफ्ट की भी लिंक है। अ, कोई सा भी आप लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन से कॉपी कर सकते हैं और अपने कंप्यूटर के ब्राउजर के ऊपर इसे पेस्ट करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में .Dot Net डाउनलोड करने वाली लिंक और सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने वाली लिंक, दोनों ही लिंक आपको मिल जाएगी। जब आपकी सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाती है तो उस सर्टिफिकेट पर राइट क्लिक करें और इंस्टॉल सर्टिफिकेट पर क्लिक करें। ओपन करने के बाद आप इसे नेक्स्ट नेक्स्ट कर फिनिश कर दे। एक मैसेज आएगी द इंपोर्ट वाज सक्सेसफुल। जब ये मैसेज सामने आ जाती है द इंपोर्ट वाज सक्सेसफुल, आपको जाने हैं रन में और यहाँ पे टाइप करने हैं M M C. Yes my dear friend, Microsoft management console M M C आपको लॉन्च करने हैं। फाइल पर क्लिक करने के बाद आपको ऐड रिमूव स्नैप इन पे क्लिक करने हैं। जो यहाँ पे सर्टिफिकेट वाली स्नैप इन है उसे आप ऐड कर ले और फिनिश करने के बाद लोकल कंप्यूटर के ऊपर इसे सर्टिफिकेट को यहाँ पे कंसोल ओपन हो जाएगी और ट्रस्टेड रूट सर्टिफिकेट अथॉरिटीज पर सर्टिफिकेट पर राइट क्लिक करें, ऑल टास्क में जाए और यहाँ पे इंपोर्ट करने के बाद ब्राउज पर क्लिक करें। ब्राउज पर क्लिक करने के बाद जहाँ पे आप सर्टिफिकेट डाउनलोड किए हुए हैं उस वाले लोकेशन पे जाए और सर्टिफिकेट को यहाँ पे simply trusted root certificate authority के अंदर इंपोर्ट कर दे। एक पॉपअप मैसेज सामने आएगी तो इंपोर्ट वाज सक्सेसफुल। एमएमसी को सेव ना करें, क्लोज करते हुए नो पर क्लिक करें।
जब आप .NET को दोबारा से ट्राई करेंगे इंस्टॉल करने का, राइट क्लिक कर open run as administrator point of view से, तो यहाँ पे आप सक्सेसफुली देख पाएंगे कि जो आपकी .Dot Net है वो इंस्टॉल सक्सेसफुली हो जाती है, कोई सा भी इसमें जो है एरर मैसेज सामने निकल कर नहीं आती है। तो यहाँ पे दो स्टेप हैं। पहले स्टेप में आपको अपने माइक्रोसॉफ्ट के सर्टिफिकेट Windows 7 machine के ऊपर इंपोर्ट करने हैं और then जाके आप इस .Dot Net वाली जो फ्रेमवर्क है इसे इंस्टॉल करें। याद रखें 4.0 से ऊपर जो भी वर्जन आप इंस्टॉल करेंगे 4.5, 4.7 या 4.8, उसमें ऑलरेडी 4.0 इंक्लूड होती है। और यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन इज सक्सेसफुली कंप्लीटेड, यहाँ पे मैसेज आ रही है इंस्टॉलेशन इज कंप्लीट। तो सिंपली आप समझ गए कि .Dot Net इंस्टॉल हो गई है 4.7, जो कि इंक्लूड करके रखी है 4.0, जो इस एप्लीकेशन को चलने के लिए चाहिए। और यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली जो है महेश टाइपिंग ट्यूटर यहाँ पर Windows 7 के ऊपर काम कर रही है। तो इस तरह से दोस्तों आपने देखा कि .Dot Net आधारित .Dot Net बेस्ड कोई सा भी एप्लीकेशन अगर हो तो आप इसे Windows 7 के ऊपर भी चला सकते हैं। बस एक छोटी सी सर्टिफिकेट आपको इंपोर्ट करने हैं, उसके बाद आपकी जो .Dot Net है वो इंस्टॉल हो जाएगी और then .Dot Net पे आधारित जो भी, अ, एप्लीकेशन होंगे जि-, जिसे आप इंस्टॉल या ओपन करना चाहेंगे तो वो ज़रूर काम करेगी। यहाँ पर अगर आप जाएँ रन में तो appwiz dot C P L अगर आप, अ, ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख पाएंगे सिंपली कि, अ, ऐड रिमूव प्रोग्राम में भी .Dot Net Framework दिख रही है और जो एप्लीकेशन है वो भी दिख रही है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरह की टिप्स, ट्रिक्स और ट्रबल शूटिंग वाली वीडियो देखने के लिए आप हमारे computics lab YouTube technical channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।